कि हलो दोस्तों मेरा नाम है पंकत चंद्राकर और आप लोग का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पीजे एजुकेटर में लाज्स क्लास में मैंने नंबर सिस्टम के बारे में बताया था और उसके प्रिवियस क्लासे में हड़्वेर और सौप्टेर के बारे में ब उसके बारे में मैं आज आप लोगों को पताने वाला में मेरा प्रिवियस वीडियो अगर नहीं देखे होंगे तो देख लीजिए ठीक है और ये कुछ आपरेटिंग सिस्टम के लोगों और उसके नाम दिया हुआ है जैसे कि यहाँ पर देख पा रहा होंगी यूनिक्स, DOS, Windows, Make OS, Linux, Android और Ubuntu ये सारे क्या है एक एक ओपरेटिंग सिस्टम है इसे Linux कहते है पैंग्वीन, बड़ा, Clear OS, Symbian OS, Blackberry, Apple, Palm, Android ये अलग अलग आइकोन है, Java, CentOS तो ये अलग अलग ओपरेटिंग सिस्टम है तो चलिए देखते हैं कि ओपरेटिंग सिस्टम क्या होता है ठीक और ओपरेटिंग सिस्टम का काम क्या होता है तो पहले देखते हैं हम लोग कि ओपरेटिंग सिस्टम होता क्या है तो क्या है ओपरेटिंग सिस्टम an operating system was is a collection of software that manage computer hardware resource and provide common services for computer program ठीक है तो अपरेटिंग सिस्टम क्या है एक collection of software है जो की computer hardware resource और आपके application software को platform provide करता है generally the operating system act as an interface between the user and the hardware और ये जो है user और hardware के बीच में interface का काम कराता है दोनों को connect करने का काम कराता है ठीक है फिर operating system इजे system software operating system जो है एक तरह का system software होता है तो यहाँ पे अबर what is operating system होगा रहा है तो आप क्या भोलोगे operating system इजे collection of software that manage computer hardware and provide basic functionalities of application software ठीक है फिर next में देखते हैं कि operating system के जो काम क्या क्या होते है what is the function of operating system तो उसमें पहला function होता है प्रोसेसर मेनेजमेंट प्रोसेसर के जितने भी डाटा फ्लो है जिसमें calculations का काम उन सब को manage करने का memory management का कहां फाइल स्टोर करना है कहां पे स्टोर हुए उसको retrieve कराना है यह सारे काम फिर input and output management input and output डाटा फ्लो होता है या जो डिवाइसेस है उन सब को connect या disconnect करने का काम फिर फाइल मेनेजमेंट जो फाइल है उसको प्रोपर एक particular sequence में रखना और डिस्प्ली कराना उसका काम और फेसिलिटिट डिफरेंट टाइप के application software को running कराने के लिए facility प्रवाइट करता है तो यह कुछ आपके operating system के basic functionality हो गए फिर देखते हैं कि classification of operating system की कितने type के operating system होता है तो इसमें जनरली 5 टाइप का होता है real time, multi user, multitasking, single tasking distributed और amdate ति यह पाश तरह के आपके operating system होता है ठीक है फिर next में देखते हैं जिसमें कुछ examples आपके operating system में देखते हैं जैसे कि यह एक DOS है DOS का full form होता है disk operating system ठीक है जो की इसको market में 1981 to 1995 के बीच में लाया गया था एक तरह का command based operating system है जिसमें दो तरह के command आते हैं एक internal command और दोसरों आपका आता है files क्या है और files को naming करने का rule क्या क्या है क्योंकि इसके आगे में next chapter में हम देखेंगे कि files को कैसे बनाया जाता है तो उसको नाम कैसे देते हैं इसके बारे में देख लेते हैं तो file क्या है file जो है generally file is a collection of related information एक related information का collection होता है जिसमें हम similar types के files जिसमें पहला जो rule होता है कि file name should be 1 to 8 character जो उसमें file है DOS में वो जो एक से आठ के बीच में उसमें character होना चीए with an option of 1 to 3 character extension जिसमें एक से लेकर 3 तक उसके character का extension होना चाहिए ठीक है तो इसमें 8 character और 3 का extension file name can be include any one of the following character अब file में ये A to Z तक ले सकते हो capital small letter में या फिर 0 to 9 या फिर इसमें dollar symbol, hash symbol, add the rate percentile open parentheses, close parentheses, curly brackets इतना चीजों का आप जो है file naming के लिए यूज कर सकते हैं फिर कुछ symbols जो है इसमें यूज नहीं होते हैं जैसे कि colon, semicolon, comma, plus, forward slash, backwards slash, star ये सब नाम के आगे हम नहीं लगा सकते हैं कोई फोल्डर लिखने के time थीक है फिर next में देखते हैं हम लोग next में देखते हैं कि MS-DOS को start कैसे करेंगे तो first क्या करेंगे, first जो है start button को click करेंगे start button को click करने के बाद वहाँ पे all program को click करेंगे फिर ऐसे series में जाएंगे, then click on command front में click करेंगे and write a program that save it, press control Z और इसमें एक important बात है DOS में save करने के लिए control Z का ज़रत पड़ता है और full screen करने के लिए alt plus enter, ठीक है यह तुम shortcut की है simply windows में जो है control plus S का युज़ोता है save करने के लिए लेकिन यहाँ पे DOS में control Z का युज़ोता है इसको याद रखिये ठीक है, कैसे open करके कैसे program लिखा जाता है इसको मैं next मेरे एक DOS का separate video बनाऊंगा उसमें मैं आपको बताऊंगा की कैसे DOS कमांड लिखा जाता है ठीक है तो एक DOS कमांड जो है particular program होता है which helps smooth operation of computer system there are different type of DOS कमांड in DOS each of them performs your desired tasks ठीक है, और open command prompt type help for information to specify command type help command अच्छा किसी command के बारे में तुमको जानना है तो महां simply help लिख दो help लिख देने से सारा command जो है display हो जाता है ठीक है फिर next पर दिखते हैं कि कितने type का DOS कमांड होता है तो generally जो है दो तरह का DOS कमांड होता है एक होता है internal DOS कमांड और दूसरा होता है external dot com DOS कमांड ठीक है internal DOS कमांड जो है इंटर्नल DOS कमांड जो है इंटर्नल DOS कमांड जो है ए डायरेक्ली की जो है CPU से connected होकर चलता है they do not need any external file support इसको कोई external file support का जोरत नहीं परता है जैसे वी ए आर डेट टाइंग CLS DIR MD CD RD यह कुछ इसमें कमांड है इसकी specific काम होता है पिर external command को क्या होता है इसको external supports का जोरत होता है ठीक है जैसे कि CHKDSK X copy disk copy MAME tree तो यह कुछ internal external command पिर देखते हैं कि DOS command को open कैसे करते हैं ठीक है तो यह मेरा starting screen है यहाँ पर क्या करिए यह जो search button है इस पर click करिए ठीक है और यहाँ पर लिख दीजिए command prompt ठीक है simply C लिख देने से भी आ जाए के दे command prompt तो यह starting का जो screen निकला हुआ है यह generally मेरा फिर next में देखते हैं कि MS Windows क्या है इसके starting में देखे MS-DOS ठीक है MS Windows जो है MS-DOS का updated version है समझिए starting में जो है MS-DOS आया था फिर उसके बाद उसको updates के command based जो था internal external command था फिर उसमें आया आपका GUI graphical user interface ठीक है यहाँ पर user मिस हो गया है लेकिन इसका full form है graphical user interface तो MS Windows क्या है MS Windows is a series of operating system produced by Microsoft तो MS Windows जो है एक तरह का operating system का series है जिसके अंदर में बहुत सारे series आते हैं जिसको develop किया था Microsoft Microsoft tablets MS Windows to overcome the limitations of its own MS-DOS operating system और MS-DOS operating system से ही उन्होंने update करके MS Windows बना है when referring to an operating system Windows is operating environment created by Microsoft that provide an interface known as GUI graphical user interface ठीक है एक CGI होता है और एक जो होता है GUI ठीक है तो जो MS-DOS से वो CGI based चलता था लेकिन अभी का जो window है जितना देखते हैं उसमें छोटा-छोटा यहां पर जनरली Windows का फुल फाम होता है वाइड इंटरेक्टिव network development for office work solution ठीक है Windows जिसमें वह सारे Windows नयने Windows डिस्पले होते हैं फिर इसमें देखते हैं कि यह जो Windows है इसके कितने series है ठीक है तो window का अभी latest में अगर बात करें तो window 2000 11 window 11 जिसको बलते हैं 2011 sorry window 11 11 series अभी चल रहे हैं जिसमें window 1 window 2 window 3 window 4 window 5 window 6 window 7 window 8 window window 9 window 10 window 11 ठीक है इस तरह से different different time पर different windows डेफलोफ होते गया उसमें नया नया features add होते गया चलिए थोड़ा सा overview कर लेते हैं तो जो window 1 जो है window 1 series journey of window जिसमें window 1 कितने bit का था तो window 1 को अगर generally हम बोलें तो वो 16 bit का graphical operating environment था इनने bit का data fit करता था it is on 20 November 1985 जो कि यह जो है windows का first version है कितना 16 bit graphical operating environment था जो कि बीस नंबर 1985 को develop हुआ था ठीक है जो कि आपके windows के first version है इसका window कुछ इस तरह से था जिसमें इस तरह से clock थे कुछ इस तरह से basic functionality के लिए कुछ options ऐसे थे जिसमें उतना graphically वो develop नहीं हुआ था ठीक है फिर next पे देखते हैं window 2 ठीक है तो window 2 भी same to same generally 16 bit का operating system जो कि जी वाई बेस्ट graphical user interface बेस्ट था और यह जो है December 9 1987 में आया था जो कि यह 1.0 के बास से आया था फिर इसमें एक और series आया था window 2.1x 1988 में दो updates इसके आया थे और इसका screen कुछ जो है इस तरह से आया फिर इसमें देखिए यह अलग से window पहले जो देखे उसमें window face लेक्ते नहीं था और यहां पे minimize maximize buttons वागेरा डैबलाप नहीं हुआ था यह starting के series नूटपिट कुछ इस तरह से आते थे इसमें दो तीन टैप्स ऐसे डिस्पली होता था ठीक है फिर next देखते हैं हम window 3 तो window 3 जो है कब आया था window 3 जो है graphical environment third major release of Microsoft Windows यह आया था 22 मैं 1990 में ठीक है और यह जो है सबसे उस time का first FIRST फर्स्ट वाइडली सक्सेस्फुल वर्जन ओफ विंडोस एंड रिवल्ड तो एपल मैसिन टूस एंड कोमडोर एमिंगव ओन जी वाई फ्रॉंट ठीक है और इसका जो है डिस्पली कुछ इस तरह से था देखिए इसमें दे आइकोंस डेबलाप होगा है राइट, पिंट, ब्रस, कार्ट, फाइड, कलेंडर, करेक्टर, अमेब, मीडिया फ्लियर, MS-DOS एडिटर, बैक अप इस तरह से थोड़ा थोड़ा इसमें नहा नया फीचर्स एड होते गया फिर नैक्ट पे डेबलाप हुआ, विन्डो फोर, ठीक है, जो की विन्डो 95 नामसेड आया, क्योंकि यह अगस्ट 1995 में डेबलाप हुआ फर्स्ट कंजीमर वर्जन विद बरवेशिव 32 बिट सपोर्ट, इसके पहले का जितना 16 बिट था, एंड प्रिमिंटिब मल्टि टास्किंग, मल्टि टास्किंग प्रेशन यहां से स्टार्ट हुआ, इसमें एक और सीरीज यूज हुआ, विड़ो M.E, विलिनियम एडिसन, जो की सेप्टेंबर 2000 में आया, क्लिक है, जो की विड़ो 4 नाम से लेलो, और इसके स्क्रिन जो है, जनरली कुछ इस तरह से थे, देखिए, अब यहां पे टास्क बार डेवलप हो गया, एक स्टार्ट बटन डेवलप हो गया, इसके अंदर में इस तरह से प्रोग्राम सा ग समझिए, ऐसे विंडो, मिनिमाइज, मैक्सिमाइज, क्लोज बटन आ गया, तो यह चीज धीरे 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 सीरीज पर डेवलप हो गया, जो आज के कंपरटर में हम यूज करते हैं, फिर विंडो 5 जो है, 2000 में आया, ठीक है, विंडो 5 2000 में आया, फिर उसके बाद उस थीक है, विंडो एक्स पी जो है, बहुत मोस्ट पोपुलर हुआ और सबसे ज़्यादा बहुत ज़्यादा यह सीरीज एक जमाने पे चलता था, ठीक है, कुछ इस तरह से विंडो एक्स पी का सीरीज रहता था, ठीक है, इस पर डिफरेंट टाइप के आइक फोन, टास बार, नेक्स्ट में देखते हैं, विंडो वर्जन 6, ठीक है, तो विंडो वर्जन 6 जो आया, जनरली, डेवलाफ हुआ नवेंबर 2006, एन मार्केट में आया, वो 2007, ठीक है, विंडो 6 का जो सीरीज है, और सब्टेम्बर में आ गया था, उसका 64-bit का एडिशन, पहले 16-bit फिर 32-bit, फिर 64-bit, ठीक है, विंडो 6 का जो विंडोस है, कुछ इस तरह से था, लाइक, विंडो 7, इसमें ये गैजेट्स वोगे डवलाफ हो गए, ठीक है, इस तरह से उसका स्टार्ट बटन था, फिर नेक्स में देखते हैं, विंडो 7, ये जनरली अभी यूज होता है, विंडो 7 जो है, जनरली आया, आपके जुलाई 22, 2009, 2009, और रिटेलर मार्केट में आपकोबर 22, 2009, ठीक है, और ये जो है, इसके तीन साल के अंदर में एक और आया, जिसका नाम था, विंडो विस्टा, ठीक है, ये विंडो 7 अभी अभी कोई-कोई कमपोट हम यूज होता है जनरली ये भी अभी तक चल रहा है, विंडो 7 हम यूज करते हैं, ठीक है, और विंडो 7 का जो डिस्पले है कुछ इस तरह से था, जिसमें अलग-अलग वालपेपर, इधर डॉकुमेंट, इधर फाइल डारेक्टरी, ये बहुत सारे चीज़ें इसके इंप्रूब हुए, बहुत ज़्यादा डेपलाफ हुआ, ये ट्रांस्पिरेट हुए, ठीक है, नोटिफिकेशन एरिया अलग से डेपलाफ हुआ, तो ये अलग-अलग इस पे मज़ेदार शॉट्टिर्स यान मज़ेदार फीचर्स एड़ होते गया, फिर उसके बद आया विंडो 8, जो की पर में इस तरह से एक स्मॉल स्मॉल आइकोन का फैसलेटी विंडो 8 में दिया गिया, ये उतना जादा पॉपुलरली ये उज नहीं हुआ, मोस्ट पॉपुलरली जो आपका हुआ विंडो 7, और अभी के डेट में जुए जो उता है विंडो 10 या विंडो 11, ठीक है, फिर नेक विंडो रिसीविंग ओन गोइंग अपडेट्स, अब इस सीरीज में क्या हुआ, आटोमेटिकली अपडेट फीचर्स एड़ हो गया, कि कोई चीज आया को मोबाइल में जैसे होता है न, तो इसमें भी वो अपडेट्स फीचर आ गए, इसके पहले बाले में नहीं था, अल अपडेट मोड और देस्टोप मोड दोनों मोड इस पे हम लोग एंड कर पाते थे, फिर नेक्स्ट आया, ओक्टोबर 21 में विंडो एटी काई भी इस सीरीज है, जो कि विंडो 11, विंडो 10, 2050 में आया था, और 2021 में विंडोस 11 आया, चीक है, इसमें जो है, इंटरेट एक्स जो है, जो कि विंडो 10 में जो है, अच्छा, इसमें फिर माइक्रोसोफ टीम ने आया था, मीटिंग के लिए जो यूज होता है, माइक्रोसोफ टीम, और ये आपका अभी जो यूज करते हैं, आप विंडो 11 जिसमें ये स्टार्ट बडन को मिडिल सेंटर प्लेस पे लाने क जो है, और ये माइक्रोसोफ टीम का है, इसमें आपको समझ में आया होगा, चलिए थैंक्यू मेरे वीडियो देखने के लिए, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगे, अगर आपको लगे कि ये वीडियो में आपको helpful कुछ information, knowledge मिला, तो please like, share, subscribe करना ना भूले, झाल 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 झाल